हमारी दुनिया कुछ इस तरह दिखती है और अगर ठीक से देखें तो कुछ इस तरह से दिखती है, जहां पर एक देश को दूसरे देश से जुड़ना बहुत ज़रूरी है व्यापार करने के लिए, ट्रेड करने के लिए। और ट्रेड ही डिसाइड करता है कौन सा देश कितना पावरफुल होगा, चाहे वो अमेरिका हो या चाइना हो, कौन सा रीजन ग्रो करेगा। ये है साउथ ईस्ट एशिया, जहां पे आसियान कंट्रीज 10 देशों का एक समूह, छोटे देश हैं लेकिन बहुत इकोनॉमिकली अच्छा कर रहे हैं। यहाँ यूरोप है, छोटे देश हैं, इकोनॉमिकली बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो देश आपस में ट्रेड करते हैं, व्यापार करते हैं और आगे बढ़ते हैं। एक रीजन है जो बिल्कुल भी अच्छा नहीं कर रहा अभी, वो रीजन है यहाँ का, यानी मिडिल ईस्ट का, यानी इस रीजन की हम बात कर रहे हैं जहाँ युद्ध की स्थिति बनी हुई है। और इसको जोड़ने के लिए ही जी ट्वेंटी के टाइम में एक हुई थी, एक मीटिंग हुई थी जहाँ डिसाइड हुआ था कि इंडिया यूरोप से जुड़ेगा मिडिल ईस्ट से होते हुए, यानी India Middle East Europe economic corridor. ये कॉरिडोर बनता जो बाहर से यूरोप को जोड़ता मिडिल ईस्ट से होते हुए, ताकि और व्यापार बढ़ता इस रीजन में और स्टेबिलिटी आती। जिन देशों के बीच जंग है, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, यूएई हो या आपका इसराइल हो, इन सब से एक ट्रेड रूट गुजरता जो पहुंचाता व्यापार को पूरे विश्व में, from India to Middle East, जिसमें आप देख रहे हैं यूएई, सऊदी अरेबिया, इसराइल का हाइफा पोर्ट, ये सारे पोर्ट इसका पार्ट थे और ये था वो प्रोजेक्ट। और अब इस प्रोजेक्ट को लेकर Biden ने ये कहा है कि इसी की वजह से शायद Hamas ने हमला किया इसराइल के ऊपर। आइए जानते हैं सारी न्यूज़। Welcome to GyanKosh. अगर आपको देशों में व्यापार बढ़ाना है तो आप क्या करेंगे? आप रास्ते ढूंढेंगे, रीजन में स्टेबिलिटी लाएंगे, पीस बढ़ाएंगे, और कुछ यही कोशिश दुनिया भर के लीडर्स करना चाह रहे थे जी ट्वेंटी के दौरान। अगर आप जाने तो हुआ क्या है, अगर आप जानते हैं रिसेंटली क्या हुआ है, तो Hamas ने पहले इसराइल के ऊपर हमला किया। अल अक्सा फ्लड नाम का ये ऑपरेशन था जिसके तहत इसराइल के लड़ाके, गाजा के लड़ाके इसराइल में एंटर हुए और कई जगहों से हमला हुआ और इस हमले में बहुत तबाही मची। ये गाजा है, यहीं पर Hamas ऑपरेट करता है। ये पूरा इलाका है इसराइल का जो यहाँ से यहाँ तक है। इसी इसराइल में दो हिस्से हैं, वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप। इस गाजा स्ट्रिप से अटैक होते हैं इसराइल के ऊपर, अल अक्सा फ्लड। उसके बाद इसराइल ने जवाबी हमला किया गाजा के ऊपर, जहां उसका ब्लॉकेड तक कर दिया और बहुत भयावह स्थिति हो चुकी है। ये युद्ध बहुत ज़्यादा फैल चुका है और इस युद्ध में आसपास की सभी कंट्रीज, चाहे हम बात करें यमन की, चाहे बात करें सऊदी अरब की, ईरान की, इराक की, सीरिया की, ये सब कहीं ना कहीं इन्वॉल्व सी होती दिख रही हैं। पूरे रीजन में इंस्टेबिलिटी फैल चुकी है। वो हिस्सा जो कभी साथ आने वाला था, जहां पे चीज़ें नॉर्मलाइज हो रही थी, वहां चीज़ें और ख़राब हो रही हैं। अगर आपको इस रीजन को स्टेबल बनाना था ना, अगर आप चाहते थे मिडल ईस्ट में झगड़े ना हो, तो आप चाहते थे कि सभी देशों के हाथ में आए डॉलर्स, सभी के पास हो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, ताकि वो देश आगे बढ़े और बेहतर करे। दिक्कतें क्या हुई? दिक्कत हुई कि अचानक से Hamas ने इसराइल पे हमला बोला।
गाज़ा से ये हमला हुआ इसराइल के ऊपर, बदले में इसराइल ने धुआंधार फायरिंग करी है और पूरा गाज़ा एक तरह से ध्वस्त हुआ पड़ा है, जहां लाखों लोगों की जानें खतरे में हैं, हज़ारों की जानें तो जा चुकी हैं। अब मुद्दा यह है कि अमेरिका प्रेसिडेंट जो है जो Biden, उन्होंने ये कहा कि हो सकता है कि ये हमला इस रीजन की स्टेबिलिटी को रोकने के लिए किया गया हो। जो रीजन में स्टेबिलिटी बन रही थी, कैसे बन रही थी? देखिए, इस रीजन में जो प्रमुख देश है उनमें कुछ देशों में मेन झगड़े हैं, यानी विवाद जहां था, विवाद की जड़ ये रहा इसराइल, जहां सारी स्थितियां, जहां से एक कह सकते हैं पूरे अरब वर्ल्ड में विवाद है। इसराइल का यहाँ सबसे बड़ा दुश्मन है सऊदी अरेबिया और दूसरा Iran. Saudi Arabia, UAE, Oman, Bahrain, Qatar, Yemen, ये सारी कैसी कंट्री है? ये अरबिक कंट्री है, ये अरबिक कंट्री है और इसराइल एक ज्यूइश कंट्री है। इस पूरे विवाद को अरब इसराइल कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं, क्योंकि सारे अरबिक कंट्रीज का मानना है कि पैलेस्टाइन को इस जगह पे अपनी पावर मिलनी चाहिए, उसको पूरे रीजन में स्टेबिलिटी मिलनी चाहिए, यानी वेस्ट बैंक और गाज़ा में जहां वो लिमिटेड है ये नहीं, इसराइल में और हिस्सा उनको मिलनी चाहिए और उनका जो हक है उनको मिलना चाहिए, और वो इसराइल के खिलाफ रहे हैं हिस्टोरिकली। जंग भी लड़ी गई है इसराइल के साथ। जब जी ट्वेंटी हुई तब इंडिया ने कोशिश की, और अमेरिका के पीछे, अमेरिका का भी हाथ इसके पीछे था, जहां कोशिश की गई कि इस रीजन में स्टेबिलिटी और ग्रोथ को बढ़ावा दिया जाए। जी ट्वेंटी की मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर मोदी, मोहम्मद बिन सलमान जो प्रिंस है अभी सऊदी अरेबिया के, और जो Biden, इन सब ने मिलकर जी ट्वेंटी में India Middle East Europe economic corridor की बात की थी, जो बहुत एक बड़ा प्रोजेक्ट होने वाला था, जो पूरे रीजन को जोड़ता। और ये जो प्रोजेक्ट था, ये प्रोजेक्ट भारत से होकर, आप देख रहे हैं UAE, Saudi Arabia, Jordan, Israel से होते हुए जाता, यानी वो कंट्रीज जो आपस में अच्छे संबंध नहीं रखती है, यानी इनके संबंध काफ़ी समय से नॉर्मलाइज ज़रूर हो रहे हैं, नॉर्मल हो, कोशिश जरूर की जा रही है ताकि संबंध नॉर्मल हो, व्यापार बढ़े और प्रॉस्पेरिटी आए। तो ये होता जा रहा था समय के साथ। तो वो जो प्रोजेक्ट था, प्रोजेक्ट इस पूरे रीजन को कवर करते हुए जाता है। हाइफा पोर्ट असल में इसराइल में है, जहां पर इंडिया की कंपनी अदानी ने इस पोर्ट को डेवलप किया है, एक नया टेंडर लिया है इस पोर्ट को डेवलप करने के लिए, ताकि यहाँ ग्रोथ और व्यापार बढ़ता। लेकिन हुआ यूं कि इस हमले के बाद ये पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट है वो खतरे में पड़ गया, क्योंकि इस हमले के बाद जब hamas ने इसराइल पे हमला किया, इसराइल ने उनके खिलाफ कार्रवाई की, तो पूरी अरबिक कंट्री अब फिर पैलेस्टाइन के साथ हो गई है, पैलेस्टीनियन लोगों के साथ हो गई है। वो कह रही है कि गाजा में जो ज़्यादा अटैक इसराइल कर रहा है, जिसमें लोगों की जानें जा रही हैं, सिविलियंस की जानें जा रही हैं, ये बहुत गल, गलत है। और इन सभी देशों में यहाँ अक्सर क्या है, किंगडम्स है, हमारी तरह डेमोक्रेसी नहीं है, राजा राजतंत्र है। और इस राजतंत्र में लोग दबाव बना रहे हैं कि उनका जो देश है वो पैलेस्टीनियंस का सपोर्ट करे और ना कि इसराइल के साथ जाए। इन देशों ने इसराइल के साथ संबंध नॉर्मलाइज करने की कोशिश की थी, क्योंकि यूएसए की बैकिंग थी, इसराइल भी डेवलप कंट्री है, टेक्नोलॉजी में आगे है, और इन देशों के पास भी काफ़ी पैसा है, तो सब मिलकर आपस में और ट्रेड और ग्रोथ करते रीजन स्टेबलाइज होता, झगड़े नहीं होते। लेकिन इससे hamas को ये डर था कि शायद ये होने के बाद पैलेस्टाइन के कॉज को, पैलेस्टाइन की जो बात थी कि हमें हमारी ज़मीन मिलेगी, उससे बाकी अरबिक कंट्रीज पीछे हट जाएंगी। और इसीलिए ये कॉरिडोर उनको दिखने लग गया था कि एक संकेत है जहां सऊदी अरब जो सुन्नी इस्लामिक वर्ल्ड का लीडर है, असल में इस्लामिक वर्ल्ड का लीडर कह सकते हैं इसको, वो इसराइल के साथ में संबंध को नॉर्मल करता हुआ दिख रहा है। और अगर ये कॉरिडोर कंप्लीट हुआ, अच्छी तरह सक्सेसफुल हुआ, तो इस पूरे रीजन में तबाही फैल सकती है, यानी प्रॉस्पेरिटी आ सकती है। तो तबाही फंसेगी Hamas के लिए, क्योंकि उनको फिर देखना पड़ेगा कि वो किस तरह अपनी चीज़ों को बैलेंस करें। इसी चक्कर में Biden का कहना है कि शायद ये हमला हुआ। तो है क्या ये कॉरिडोर? तो देखिए, ये कॉरिडोर जोड़ता है भारत को यूरोप से। इसमें दो हिस्से थे, एक ईस्टर्न कॉरिडोर, एक northern corridor. Northern corridor Middle East को यूरोप से जोड़ेगा, ईस्टर्न कॉरिडोर इंडिया और मिडिल ईस्ट के बीच में। यानी पहले आप शिप से मुंबई से या गुजरात से जाएंगे यूएई, वहां से रेल लाइन से आप इसराइल में पहुंचेंगे। ये rail line Saudi Arabia, Jordan से होते हुए इसराइल तक जाएगी। इसराइल से फिर शिप के थ्रू आप ग्रीस जाएंगे और उस रूट को आप पकड़ते हुए वापस यूरोप में अपना सामान बेच सकते हैं, चीज़ों में ट्रेड कर सकते हैं। बहुत बड़ी सफलता की बात थी ये कनेक्टिविटी कॉरिडोर बनाना। और इंडिया ने कोशिश की थी कि इसके थ्रू पूरे रीजन में स्टेबिलिटी आए, भारत को भी फायदा हो और बाकी सारे देश इसमें जुड़े, जिससे न सिर्फ इनका व्यापार बढ़े बल्कि चाइना के एक one belt one road initiative का एक अल्टरनेटिव भी प्रोवाइड हो। चाइना का वन रोड वन बेल्ट एक इनिशिएटिव है जिसके तहत चाइना दुनिया के मेजर रीजन्स को, चाहे यूरोप हो, चाहे अफ्रीका हो, चाहे आसियान हो, इन सबको, चाहे मिडिल ईस्ट हो, इन सबको अपने देश से जोड़ने की कोशिश करता है ताकि चाइना से भेजा हुआ सामान इन देशों में जा सके। यहाँ रोड कंस्ट्रक्ट कर रहा है, शिप की लाइन्स डेवलप कर रहा है, पोर्ट डेवलप कर रहा है, ताकि व्यापार बढ़े और चाइनीज चीज़ें और ज़्यादा प्रचलित हो। भारत चाहता था अमेरिका के साथ मिलकर कि चाइना का दबदबा थोड़ा कम हो, क्योंकि चाइना जो ये रोड बनाता है इसके खुद के वर्कर जाके रोड बनाते हैं। जो ये व्यापार करता है उन व्यापार में जो एक्सपोर्ट है वो चाइनीज गुड्स का होता है, यानी लोकल पॉपुलेशन को कोई फायदा नहीं होता। और कंप्लीटली चाइना डोमिनेटेड ये प्रोजेक्ट है, इसीलिए कई देश चाइना के इस डेट ट्रैप पे फंस चुके हैं। चाइना लोगों को कर्ज देता है और कर्ज के बहाने बाद में उनकी ज़मीन पे कब्जा कर लेता है। यानी आपको सस्ता कहा कि भाई एक आ जाओ पोर्ट बनाते हैं आपकी शिप की, आपके एक ज़मीन पर, पोर्ट से फ़ायदा होगा, आपके देश में तरक्की होगी, चलो ये लो सौ करोड़ का लोन, इसको आप दस साल में वापस कर देना जब पोर्ट डेवलप होगा। तो आपको पता लगा कि इंटरेस्ट की रेट तो बहुत हाई है और पोर्ट डेवलप होने के बाद कोई शिप वहाँ लगा ही नहीं, क्योंकि वो पोर्ट गलत जगह पे बना है, वहाँ ज़रा शिप्स आने के चांसेस ही नहीं है। तो फिर क्या होगा, आप इंटरेस्ट नहीं पे कर पाएंगे और चाइना खुद ब खुद आपका वो पोर्ट कब्जा कर लेगा। कुछ यही चाइना कर रहा है दुनिया भर में। इसे रोकने के लिए भी इंडिया और अमेरिका साथ आए थे अपने नए project India Middle East economic Europe corridor के बारे में। इकोनॉमिक कॉरिडोर भी कहते हैं इसको, जिसमें इंडिया से लेके यूरोप तक को कनेक्ट किया जाता है एक नए रूट के थ्रू। आमतौर पे जो रूट होता है ना, वो ऐसा रूट होता है, यहाँ पर स्वेज कनाल है, यहाँ से होके चीज़ें गुजरती है। जो रूट दिख रहा है आप चाइना वाला, यहाँ दिख रहा है सारा का सारा रूट ये ब्लू में, यहाँ पर है स्वेज कनाल, स्वेज नहर जिसे हम कहते हैं, इससे रास्ता गुजरता है। लेकिन ये जो नया कॉरिडोर था इसको बिना स्वेज कनाल गए हुए काफ़ी आसानी के साथ यूरोप तक इंडिया के गुड्स या इस पूरे रीजन में ट्रेड बढ़ सकता था। इससे स्टेबिलिटी आती, चाइना के खिलाफ भी काउंटर होता। और Hamas का ये करना दिखाता है कि शायद वो नहीं चाहता था इस रीजन में स्टेबिलिटी आए, और अगर ये स्टेबिलिटी आती तो उन्हें ये डर था कि बाकी देश उनके लिए बात नहीं करते और इसराइल के साथ संबंध नॉर्मलाइज हो जाते, ये Biden का भी कहना है कि यहाँ मिडल ईस्ट की स्टेबिलिटी को रोकने के लिए शायद ये कदम उठाया गया। सऊदी अरेबिया और अमेरिका के संबंध बेहतर हो रहे थे, सऊदी अरब और इसराइल के संबंध बेहतर हो रहे थे, तो उनको लग रहा था कि इंपॉर्टेंटली सारी अरब कंट्रीज अमेरिका के करीब चली जाएंगी, जिससे हमें बहुत नुकसान हो सकता है। तो याद रखिए, समुद्रों के रूट में भी अगर आप देखें तो ये स्वेज कनाल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लेकिन ये जो नया रूट डेवलप किया जा रहा था इसमें स्वेज कनाल का इस्तेमाल करना ही नहीं पड़ता और व्यापार और जल्दी फ्लोरिश करता। लेकिन अब इस विवाद के बाद अरब वर्ल्ड बढ़ चुका है, इसराइल के साथ संबंध नॉर्मल होने मुश्किल लग रहे हैं और चीज़ें ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं। चाहे जॉर्डन की बात करें, चाहे यूएई की बात करें, चाहे सऊदी अरेबिया की बात करें, इन सब के सामने एक प्रश्न चिन्ह है कि वो कैसे इसराइल के साथ ट्रेड करेंगे, व्यापार बढ़ाएंगे, जब वहाँ पर खुद ब खुद एक जंग की स्थिति बनी हुई है और वो प्रिंसिपली और हिस्टोरिकली पैलेस्टाइन के सपोर्टर हैं। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि शायद Hamas ने कदम उठाया। ये स्टेटमेंट आने के बाद अमेरिका की जो व्हाइट हाउस है उसने क्लैरिफाई भी किया कि नहीं नहीं, हम सीधा सीधा इस कॉरिडोर की बात नहीं कर रहे थे, हम कह रहे थे कि रीजन को स्टेबलाइज करने से रोकने की बात हो रही है। लेकिन अगर हम शब्दों के अंदर झांकें तो हमें सीधा सीधा दिखता है कि इस रीजन में स्टेबलाइजेशन के लिए हाल में जो कदम उठाए गए थे उनमें India Middle East economic corridor एक बड़ा कदम था। तो शायद यही वजह है कि इसको देखते हुए भी Hamas को डर लगा कि शायद चीज़ें नॉर्मलाइज ना हो जाए, इसलिए उन्होंने ये हमला किया। मे बी एक रीज़न हो सकता है, केवल यही नहीं और भी कई रीजन है, लेकिन उनमें से एक कारण ये भी हो सकता है। तो Biden का कहना कुछ गलत नहीं है। तो ये था आज का वीडियो, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching GyanKosh and have a nice day.